तो देख सकते हैं यहाँ पर टॉपिक का है गोली दरपड़ु से समबंदित प्रतिवीम बनने के नियम ठीक है तो आज हम पढ़ेंगे गोली दरपड जो है उससे समबंदित प्रतिवीम बनने के नियम क्या है बस इस टॉपिक को इतना ही पढ़ना है बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है इसलिए इस वीडियो पूरेंट तक देख तरी अगर आ गोलिय दरपढ से संबंदित प्रत्वीम बनने के नियम टेके टिन देखिए दरपड से टकराने के पस्चाद फोकस से होकर गुजरती है पहला नियम यह है तो ध्यांस देखिए दरपड के मुख्यार्च के समांतर आने वाली प्रकास किरण दरपड से टकराने के पस्चाद फोकस से होकर गुजरती है यह प्रथम नियम कहता है चलिए मैं यहा जान लेजी, first law इसको इंगलिसम बोलते हैं, तो first law में क्या करना है, देखें द्यान से मैं इसका लिख देता हूँ, definition, दरपड के मुख्य अक्ष, के समांतर, के समांतर, आने वाली प्रकास किरण, आने वाली प्रकास किरण, दरपड से टक्राने के पश्चात, दरपड से टक्राने के पश्चात, दरपड से टक्राने के पश्चात, फोकस से होकर, फोकस से होकर, फोकर जाती है, फोकस से होकर जाती है, यह आउतर लेंस में होता है, किसमें, आउतर लेंस में फोकस से होकर जाती है, और उतल के लिए क्या होता है, फोकस से आती हुई प्रतित होती है, आतल कहेगा तो जाती हुई प्रतित होती है, और उतल कहेगा तो आती हुई, यानि दोनों फीगर को अभी समझेंगे, तो इसका प्रतम नियम क्या है, आतल हो या उतल दोनों के लिए बता रहा हूं, देखि साथ फोकस से होकर जाती हुई परतीत होती है यह अवतल हो गया और उतल में आती हुई परतीत होती है ठीक है अभी यहां पर फिगर देखे ध्यान से यहां पर मैं बना रहा हूं दोनों का फिगर पहले अवतल दरपड के लिए यहां पर ध्यान देजिएगा ठीक है यहां पर ऐतल दरपड को पीछे से इसको पुलिस कर देते हैं फूकर की और केquinho ऊ types आंडख से म। आण decision A आभ française भी तो क्या है जो की बस तूप से परकास आएगा यह दरपड के मुख्य अप्श के समानतर आएगा तो पहला नियम में बताया कि बस्तु से आने वाला प्रकास मुख्य अक्ष्च के समंतर आने के बाद दरपड सी ठकर आएगा तो कहां से घुज़रेगा सिद्धे फोकस से उपर जाएगा कहां से फोकस है यह एरो बतारी यह घिजा रहा है और यह बतारी प्रवरतन के बाद यह आरा एलोट कर टकरा कर तो प्रतम नियम में यह उत्तल दरपड में होता है कि आउत्तल दरपड का मुख्य अक्ष के समंतर आने वाली प्रकास कि रड़ दरपड से तकराने के बाद करता है अब यहां पर पारकास से ऑपर फॉकस से अखर बिजरती अब यहें उत्तल में दीक है तो यहां इसमें बहु कि रिया है लेकिन इसमें क्या है कि वास्तफिक यह पर आज दर्यान दीडिए आब दीखिट यामारा पोल हो गया अब देखे बस्तु को बाईं तरफ हम यह सा रखा जाता है यानि कि अवतल दर्वण हो या उत्तल हमेशा बाईं तरफ भी बस्तु रखी जाती है तो बस्तु से आने वाला प्रकास लेखिये जाएगा तो उत्तल दर्वण में ठकराएगा यह जा रही है तकराने के बाद फिर उसी मादे में वह अपस लोड गया यह तो लोड रहा है लेकिन इसका जो प्रतिभीम बनेगा फोकस पर बनेगा पीछे की तरफ आती विपरतित होगा यह इसे हम डाट डाट करके अभासी दरसाते इस तरीके से ठीक है डाट डाट करके ऐसे अभासी तो यह हो गया प्रत्थम नियम द्यान से देखिएगा प्रत्यम नियम में यां प्रत्यम दूइतिय नियम ध्यान दीचिएगा दूइतिय नियम में क्या होता है सेकेंड लो में तो ध्यान दीचिक क्या बताएंगे कि दरपर के मुख्य फोकस से वोकर आने वली प्रकास किरण दरपर से टक्राने के पस्चाथ मुख्य अक्ष के समानतर वापिस लोड़ जाती है जो भी फिगर बना कर समझ लेते हैं पहले आउतल और उतल देखें ध्यान से यहां पर पहले इसका परिभासा मैं लिख देता हूं ठीक है तो देखिए दूसरा दरपर के दरपर के फोकस से होकर से होकर जाने वाली जाने वाली प्रकास किरण दरपर से तक्राने के पस्चाथ मुख्य अक्ष के समांतर समांतर वापस वापस लाट आती है वापस लोट जाती है पहले लिख लो ये जाती हो यह आती है और लोट आती है उतल के लिए तो दोनों अभी हम फीगर समझ लेते हैं ठीक है तो द्यान पहले अवतल के लिए बना देता हूं यहां पर इसको दरपड के रूप में बदल देते हैं पीछे पॉलिस कर दें ओके तो द्यान सबस्त देखते रहना एम हो जाएगा यह हो जाएगा यहां पर हम मुख्या खीच देते हैं यह हो गया बोल दरपड का यह हो गया फोकस यह सेंटर आप घर्वेचर उके तो इसमें क्या बताया है कि दरपड के फोकस से वकर आने वाली प्रकास किरड़ दरपर से टक्राने के पस्चात मुख्या अब्सके समंतर हो जाएगी ओके तो देखिए यहां से यह प्रावर्तित किरड़ बस ध्यान यहीं रखना है कि दूसरा नियम में क्या होता है कि बस तूसरे प्रकास आएगा वह दरपड के जो फोकस है वहीं से जाएगा और दरपड से टक्राने के बाद सीधे मुह के अर्च के समानतर वापीस लोड़ जागे यह दूसरा नियम य पर फ्री में नोट्स देते हैं वहां पर जाएए और दूरंद आपर एड़ अपर ठीक है यहां पर देखिए उतल दरपन यह हमारा फोकस हो गया यह हमर सेंटर आफ कर वेचर द्यान से देखते रहना है यहां पर माली जी बस तू रखे हैं बस तू से जो प्रकास जाएग यह प्रति वी ठीक़े यह आतीक परतीत होती और आतल में जाती हुई यह उपतल दर पड़ो गया ओके इसको एरो बना देता हूं ठीक है यह जाती परती थोड़े तो अगर इसके इसके स्किन सड़ लेना चाहते हैं सेकेंड नियम का तो ले सकते हैं इसके बाद अभी हम चलेंगे थर्ड नियम पर ओके अब चले है इसको एरेजि करते हैं मेटा देते हैं छिक फुट ले लिजेगा चलिए अब ठोश लते हैं तीसरीम क्या कहता है डियांसद्र देखते ही रहना है चलिए तैसरीम को देखते हैं पहले नमबर थर्ड लियुँँ त्रिति नियम इसका पहले परिवासा ध्यान से सुन लीजेगा इसका परिवासा द्यान सुनिये कि मिए दरपड के वक्रता किंदर से होकर आने वाली प्रकास किरण दरपड से टक्राने के पस्चाथ फिर उसी माध्याम में उसी मार्ग में वापिस लोड जाता है ये तीसरा नियम होता है प्रत्मीम बनने का दरपड के वक्रता केंदर से होकर आने वाली प्रकास किरण दरपड से टक्राने के पस्चाथ फिर उसी मार्ग में वापिस लोड जाता है जिस मार्ग से आया वुशा वापिस लोड जाया दर्पण के वक्रता केंद्र से होकर जाने वाली प्रकास की रण दर्पण से तक्राने के पस्चात तक प Highway अपने ही मार्ग में पिर अपने ही मार्ग में मार्ग में वापस वापस लोट आती है लोट जाती है अगर लोट जाती है यह अउतल दर्पण के लिए हजएगा और लोट आती है कहा देगा तीया फिकर समझाते हैं तो ध्यांदी जी यहांपर figure मैं बना देता हूं सबसे पहले औतल के लिए बनाता हूं के यहां पर देखिए और तल जिखुच लिया इसको पर क्या हो गया फोकस हो गया यहां पर क्या होगे सेंटर आफ करवेचर यह अवतल दर्पड के लिए बता रहा हूं आप देखिए बताया हूं क्यों दर्पड के द्वक्रता केंद्र से होकर आने वाली मतलब जाने वाली प्रकास की रड़ दर्पड से टक्राने के पसद फीर अपने ही मार्ग में वापिस लोड़ जाती है इसी को बुलते हैं तीसरा नियम तो देखिए दरपड से यहां से मालें जिबस्तु प्रक्यां बस्तु से प्रकास जाएगा कहां पर वक्रता के इंदर से होकर जाते हुए जाएगा दरपड पर तक राएगा तो यह तो आ रहा ह है उतल दरपड भी बना लेंगे ऐसे कलाई कर देते हैं इसको भी ओके अब यहां पर भी प्रकास को बेजेंगे तो उतल दरपड में कैसे बनता है देखिए एमेन हो गया ना ओके यहां पर मुख्यक छीच लिए यहां पर फोकस हो गया यहां पर सेंटर आफ कर वेचर हो ग यहां पर जाती फिर यहां पर से वापस लोट रही है लेकिन यह आप हासी जाता हुआ परतीत होगा काहां पर सेंटर आफ कर वेचर पर समझ में आ रहा है ना तो यहीं है आपस लोट जाएगी अपने ही पर नहीं बूलें पर वापस लोट जाएगी इस से मतलब प्रतिम बने की नियम में तीसरा नहीं हो के विडियो मोण ब्स इतना ही बताने वाले ते क्योंजने आपको अंष्रक आना नहीं बच्चों को जोड़ी ए चैनल से नए बच्चों को थैंक्स पर वाचिंग